हेलो दोस्तों दोस्तों हमारी ऐप Vishnu Economics School के स्टोर में इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड ढाई सौ से अधिक कोर्स हैं। तो दोस्तों अगर आप यूजी में हो या पीजी में हो या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या आपके पास यूजीसी नेट है या आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो या किसी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो जहां पर इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट है, तो आपके लिए हमारे पास कोर्स है। तो दोस्तों हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Vishnu Economics School.
दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे विभेदात्मक की एकाधिकार की स्थिति में कीमत और उत्पादन के निर्धारण की, जिसको कि हम तृतीय श्रेणी का कीमत विभेद भी कहते हैं। तो बच्चों तृतीय श्रेणी का कीमत विभेद इनको पीगू ने कहा था। पीगू ने जो ये वाली स्थिति है जिसको तृतीय श्रेणी का कीमत विभेद कहते हैं, उसमें क्या होता है कि जो विक्रेता होता है वो अपने बाजार को दो या तीन हिस्सों में बांट लेता है, इससे ज़्यादा भी बांट सकता है, और हर भाग से अलग अलग कीमत वसूलता है। यानी कि जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल, मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा। मान लीजिए मैं दो मार्केट में काम करता हूं, ए मार्केट और बी मार्केट में, ठीक है। और ए मार्केट से मान लीजिए मैं जो चार्ज करता हूं वो हज़ार रुपये चार्ज करता हूं, और बी मार्केट से जो मैं चार्ज करता हूं वो पाँच सौ रुपये करता हूं। तो ये जो तरीका होता है इसको बोलते हैं हम तृतीय श्रेणी का कीमत विभेद। देखिए कीमत विभेद का जो उद्देश्य होता है वो अपने लाभ को अधिकतम करना होता है, क्योंकि कीमत विभेद की स्थिति में जो फर्म है वो विक्रेता से ऊंची कीमत वसूलने में सफल हो जाती है। लेकिन आपको ये भी याद रखना है कि इस स्थिति में हालांकि कीमत ऊंची होती है, लेकिन इसके बावजूद भी उपभोक्ता को थोड़ी बहुत बचत जो है वो प्राप्त होने में उपभोक्ता भी सफल हो जाता है। यानी कि इस स्थिति में कुछ भाग जो है वो उपभोक्ता बचत के रूप में उपलब्ध होता है, और इस स्थिति में जो कीमत विभेद का उद्देश्य है वो लाभ कमाना होता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है। तो यहाँ पर हम दो एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं बच्चों। मान लीजिए कि जो मांग की लोच है वो दो बाजार हैं हमारे पास में। ए बाजार है जिसमें मांग की लोच कम है, दो है, और बी बाजार में मांग की लोच पाँच है, यानी कि ज़्यादा है। तो बच्चों न्यूमेरिकल एग्जाम्पल हम आने वाले वक्त में कराएंगे। फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि एक फर्म के संतुलन की शर्तें होती हैं। जैसे मान लीजिए दो बाजार है, तो मैं दो बाजारों में इसमें मांग की लोच कम है, इसमें मांग की लोच ज़्यादा है। तो मैं एक डायग्राम के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए मांग की लोच कम होने का मतलब क्या है कि इसका जो डिमांड कर्व है वो स्टीपर है, कंपैरेटिवली स्टीपर है। तो मैं इसको A R A M R A और ए आर बोल देता हूँ, और ये जो है ये फ्लैट है कंपैरेटिवली, इसको हम एम आर बी और ए आर बी बोल देते हैं, ठीक है जी। तो ये बेलोचदार है, यानी कि इसकी लोच कम है, कम लोचदार है, ये अधिक लोचदार है। थोड़ा सा गैप ले लेते हैं।
ठीक है, अगर हम दोनों का एम आर को जोड़ दें, मतलब एम आर को जोड़ दें, तो देखिए एक हिस्सा इसका इस तरीके से हो जाएगा, बचा हुआ हिस्सा इस तरीके से एम आर का हो जाएगा। यह है M R A plus B, दोनों का संयुक्त एम आर है। तो उत्पादक के संतुलन की जो शर्त होती है वो अभी भी लागू होगी, एम सी एम आर बराबर हो और एम सी वक्र एम आर वक्र को नीचे से काटे। ए प्लस बी का मतलब है संयुक्त एम आर वक्र, इस वाले की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि एम सी और एम आर बराबर हो, एम आर कौन सा, ए बाजार का या बी बाजार का या संयुक्त बाजार का, तो ये संयुक्त बाजार का है, यानी कि एम सी एम आर बराबर हो और एम सी वक्र एम आर वक्र को नीचे से काटे। तो हम क्या करते हैं, एम सी एम आर को नीचे से कटवा देते हैं ऐसे करके। इसका मतलब टोटल मिलाकर फर्म जो है मान लीजिए एक हज़ार वस्तु बना रही है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है कि क्या वो एक हज़ार वस्तुओं में से पाँच सौ इसमें और पाँच सौ इसमें बांटेगी, या दो सौ इसमें छः आठ सौ इसमें बांटेगी, या आठ सौ इसमें दो सौ इसमें बांटेगी, ये हमें डिसाइड करना है। तो देखिए इसके लिए ज़रूरी है कि वो फर्म जो है वो अपने विभिन्न बाजारों में उत्पादन का बंटवारा इस तरीके से करती है कि जितने भी बाजार हैं वहां पर सीमांत आगम अधिक अधिक बराबर बराबर हो। तो ये मैं आपको जरूर समझाऊंगा कि क्या मतलब है। देखिए मान लीजिए एम आर ए मार्केट है, मान लीजिए मैं आपको सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं बच्चों। मान लीजिए ए मार्केट है, मान लीजिए ए बाजार है, ए बाजार में जो एम आर है मान लीजिए वो दस है। अगर मैं पाँच का यहाँ बेच मतलब पाँच सौ यहाँ बेचता हूँ, पाँच सौ बेचता हूँ, तो पाँच सौ वहीं पाँच सौवीं इकाई से एम आर मिलेगी दस, और बी बाजार में मान लीजिए मुझे मिल रही है बीस, ठीक है, पाँच सौवीं इकाई बेचने से। तो इसका मतलब है यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मुझे कम प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पर मुझे ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, जबकि मैं दोनों में ही पाँच सौ पाँच सौ इकाई बेच रहा हूँ। तो मैं क्या करूँगा कि भाई अगर मैं, क्योंकि मैं भी समझदार हूँ, मेरा भी उद्देश्य लाभ कमाना है, तो मैं यहाँ पे कम बेचूंगा और यहाँ पे ज़्यादा बेचूंगा। यानी कि मैं चाहूँगा कि भाई यहाँ पे मैं बेचूँ छः सौ और यहाँ पे बेचूँ मैं चार सौ, क्योंकि मेरे पास टोटल हज़ार इकाई है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे बेचता हूँ, जैसे ही मैं अपनी क्वांटिटी को बढ़ाता हूँ, एम आर जो है वो गिरकर हो जाएगी पंद्रह, और यहाँ से क्योंकि उत्पादन गिरा है इसलिए एम आर बढ़कर हो जाएगी पंद्रह। तो जिस स्थिति में दोनों ही फर्मों का एम आर बराबर बराबर होता है, यानी कि बाजार ए में और बाजार बी में, वहां पर फर्म अपना एडजस्टमेंट करती है। तो इसी डायग्राम को हम लें, <clears throat> यानी कि हम एक सीधी लाइन खींच दें, ये मानते हुए कि दोनों ही फर्मों का एम आर जो है वो इसी तरीके से डिसाइड होता है। <clears throat> तो इस बाजार में जो संतुलन बिंदु होगा वो उसको उसको हम बोलते हैं ई बी, और इस बाजार में जो संतुलन बिंदु होगा उसको हम बोल देंगे ई ए। इसका मतलब इस बाजार में जो क्वांटिटी होगी वो इतनी होगी और प्राइस इतना होगा। इस बाजार में क्वांटिटी इतनी होगी और प्राइस ज्यादा होगा। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, देखो इसका मतलब ये हुआ कि जिस बाजार में मांग ए है, यानी कि जिस बाजार में मांग जो है कम है, ये वाला, यानी कि जिस बाजार में मांग की लोच कम होगी वहां अधिक कीमत होगी, आप देख पा रहे हैं कंपैरेटिवली ज़्यादा कीमत है, और कम वस्तु बेची जाएंगी, यानी कि यहाँ पे चार सौ वस्तु बेची जा रही हैं, यहाँ पे छह सौ वस्तु बेची जा रही हैं, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए जो कीमत वसूली जा रही है वो वसूली जा रही है बीस रुपये की, ये प्राइस है, ये एम आर एम आर है, ये ए आर है, और यहाँ पे प्राइस कीमत वसूली जा रही है मान लीजिए बारह रुपये की, यानी कि इस तरीके से कीमत वसूली जा रही है दोनों ही या पंद्रह रुपये की, इस तरीके से कीमत वसूली जा रही है कि दोनों ही मार्केट में जो एम आर है वो बराबर बराबर है, यानी कि जिस बाजार में मांग लोचदार है, अधिक लोचदार है, वहां पर कम कीमत है और ज्यादा उत्पादन। यहां पर देखिए कम कीमत है, सॉरी अधिक कीमत है, अधिक कीमत और कम उत्पादन। यानी कि हमें समझना है कि जिस भी बाजार में मांग कम लोचदार होगी, कम लोचदार मांग, वहां पर ज्यादा कीमत वसूली जाएगी और कम उत्पादन किया जाएगा, और जहां पर अधिक लोचदार मांग होगी, अधिक लोचदार मांग, वहां पर कम मात्रा, कम कीमत वसूली जाएगी और ज्यादा मात्रा में वस्तु बेची जाएगी। तो उत्पादन के संतुलन की शर्तें मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं बच्चों। सबसे पहली शर्त तो यही है जो हमने पढ़ी हुई है कि एम सी और एम आर बराबर हो, जिस जो कि यहाँ पूरा हो रहा है, और एम सी एम आर को नीचे से काटे, ये शर्तें तो हमारी पुरानी वाली ही हैं। लेकिन इसमें एक शर्त और हमें जोड़नी है कि उत्पादन जो है, उत्पादक जो है वो अपने उत्पादन का बंटवारा इस तरीके से करेगा कि जितने भी बाजार हैं सभी बाजारों में एम आर जो है वो बराबर बराबर होनी चाहिए, ठीक है। और जिस भी बाजार में मांग की लोच ज़्यादा होगी वहाँ पर कम कीमत पर अधिक वस्तु बेची जाएगी, और जिस बाजार में मांग कम लोचदार होगी वहाँ पर अधिक कीमत पर कम वस्तु बेची जाएगी। अगर दोनों ही बाजारों में मांग की लोच बराबर बराबर है तो कीमत विभेद संभव नहीं है। बच्चों हमने आपसे बोला था कि हम आपको इसके अलावा एक वीडियो और बनाएंगे जो कि हम आपको बताएंगे कि मांग की लोच, यानी कि जैसे हमने आपको बताया ना मांग की लोच अलग अलग है, तो मांग की लोच का कीमत विभेद से क्या संबंध है। साथ ही साथ हम आपको ये बताने वाले हैं कि, कि अगर मान लीजिए कीमत लोच बराबर बराबर होती है तो आ, मतलब मांग की कीमत लोच अगर बराबर बराबर होती है तो क्यों आखिरकार कीमत विभेद संभव नहीं है। साथ ही साथ हम उस स्थिति के बारे में भी चर्चा करने वाले हैं अगली वीडियो में, जिसमें हम आपको बताएंगे कि अगर कीमत विभेद किस स्थिति में लाभकारी नहीं होता फर्म के लिए, वो हम अगली वीडियो में बच्चों डिस्कस कर लेंगे।